Vanitha Vijayakumar एक भारतीय अभिनेत्री और टेलीविजन व्यक्तित्व की यात्रा। 5 अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी को जन्मी Vanitha Vijayakumar Tamil फिल्म और टेलीविजन उद्योग की एक प्रमुख हस्ती हैं। दशकों से अधिक लंबे करियर के साथ उन्होंने मनोरंजन जगत में ऑन-स्क्रीन और ऑफ-स्क्रीन दोनों में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। प्रारंभिक जीवन और पृष्ठभूमि। Vanitha प्रसिद्ध तमिल अभिनेता Vijayakumar और उनकी दूसरी पत्नी Manjula की सबसे बड़ी बेटी हैं, जो एक प्रसिद्ध अभिनेत्री भी थीं। फिल्म उद्योग से जुड़े परिवार में पली बढ़ी Vanitha का रुझान स्वाभाविक रूप से अभिनय की ओर था। उनकी दो छोटी बहनें Preetha और Sridevi हैं, जो भी अभिनेत्री थीं। इसके अतिरिक्त अपने पिता की पिछली शादी से Vanitha के सौतेले भाई बहन हैं, जिनमें लोकप्रिय अभिनेता Arun Vijay भी शामिल हैं। कैरियर की शुरुआत और चुनौतियां। मनोरंजन उद्योग में Vanitha की यात्रा 1990 के दशक के मध्य में शुरू हुई। उन्होंने Vijay के साथ फिल्म चंद्रलेखा उन्नीस सौ पंचानवे से अभिनय की शुरुआत की। फिल्मी बैकग्राउंड से होने के बावजूद Vanitha को अपने करियर की शुरुआत में चुनौतियों का सामना करना पड़ा। उनकी पहली फिल्म और उसके बाद की परियोजनाओं के कमजोर प्रदर्शन के कारण उनके करियर की गति धीमी हो गई। हालांकि उन्होंने सिनेमा में अवसर तलाशना जारी रखा और तमिल, मलयालम और तेलुगु फिल्मों में काम किया। अस्थायी प्रस्थान और वापसी। फिल्मों में अपने शुरुआती कार्यकाल के बाद Vanitha ने अभिनय से ब्रेक ले लिया। वह 2010 के मध्य में नान राजावागा पोगिरेन 2013 और सुम्मा नचुनु इरुक्कु 2013 जैसी फिल्मों में अभिनय के साथ कुछ समय के लिए उद्योग में लौट आईं। हालांकि एक असफल उत्पादन उद्यम सहित चुनौतियों और असफलताओं का सामना करते हुए वह फिर से अस्थायी रूप से अभिनय से दूर हो गईं। टेलीविजन स्टारडम और उससे आगे। Vanitha को तमिल टेलीविजन में नई सफलता मिली। बिग बॉस तमिल तीन इंच और कुकू विद कोमाली जैसे रियलिटी शो में उनकी भागीदारी ने महत्वपूर्ण ध्यान और पहचान हासिल की। उन्होंने अभिनय से परे अपनी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन करते हुए टेलीविजन कार्यक्रमों के निर्माण और मेजबानी में भी कदम रखा। व्यक्तिगत जीवन और संघर्ष। Vanitha की निजी जिंदगी काफी उतार-चढ़ाव भरी रही है।
अभिनेता आकाश और व्यवसायी आनंद जयराजन सहित उनकी शादियां तलाक में समाप्त हुई। हिरासत की लड़ाई और विवादों ने उनकी व्यक्तिगत चुनौतियों को और बढ़ा दिया। प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करने के बावजूद Vanitha अवसाद से अपने संघर्ष के बारे में खुलकर बात करती रही है और अपनी मानसिक भलाई के लिए सक्रिय रूप से पेशेवर मदद मांगती रही है। वर्तमान उद्यम और ऑफस्क्रीन योगदान। मनोरंजन उद्योग में अपने काम के अलावा Vanitha ने अपनी रुचियों में विविधता लाई है। उन्होंने चेन्नई में एक कपड़े की दुकान खोलकर उद्यमिता में कदम रखा। इसके अतिरिक्त वह पोशाक डिजाइनिंग और अन्य ऑफस्क्रीन प्रयासों में भी लगी रहती हैं। निष्कर्ष। भारतीय मनोरंजन उद्योग में Vanitha Vijayakumar की यात्रा लचीलेपन और बहुमुखी प्रतिभा का उदाहरण है। करियर की असफलताओं से निपटने से लेकर व्यक्तिगत चुनौतियों पर काबू पाने तक वह एक बहुमुखी व्यक्तित्व के रूप में उभरी हैं। सिनेमा और टेलीविजन दोनों में उनके योगदान ने उन्हें एक समर्पित प्रशंसक आधार अर्जित किया है और तमिल मनोरंजन परिदृश्य में एक उल्लेखनीय व्यक्ति के रूप में उनकी स्थिति को मजबूत किया है। अपने संघर्षों के बारे में खुलेपन के माध्यम से Vanitha दूसरों को प्रेरित करती रहती है, यह साबित करती है कि ताकत दृढ़ता और आत्मविश्वास में निहित है।